थर्ड केस में ये ठीक है, लोकल Maxima और Minima, ये ठीक है, will not exist if f dash a is equals to 0 and f dash a plus and f dash a minus दोनों का साइन सेम है, तो उसका मतलब क्या है कि f dash a plus into f dash a minus, अगर ये दोनों का साइन सेम है तो इनका प्रोडक्ट क्या आएगा, पॉजिटिव, या तो दोनों पॉजिटिव पॉजिटिव या दोनों नेगेटिव नेगेटिव। मैथमेटिकली अगर मेरे को ये बोलना हो कि ए और बी का साइन सेम है तो ये बोलने की बजाय I can say A B is positive, तो उससे अपने आप ये बोला गया कि ए और बी का साइन सेम है, ये ठीक है ना। नटशेल में ये हो गया। अगर तुम्हें समझ में आया तो अच्छी बात है। एक तो पहली चीज़ तो ये समझ आना चाहिए कि लोकल मैक अगर डिफरेंशिएबल फंक्शन है तो लोकल Maxima या लोकल Minima दोनों ही जगह पे स्लोप जीरो होना चाहिए, ठीक है। Vice versa is not true, मतलब अगर स्लोप जीरो है तो उसका ये मतलब नहीं कि Maxima Minima आएगा, आ भी सकता है नहीं भी आ सकता। तो समराइज करने के लिए इसको ऐसे याद कर सकते हो, let f dash a is equal to zero, ठीक है। मान लिया एफ डैश ए जीरो है, तो अब ये बात करें sign of f dash x की, ठीक है, ए, ए पे तो जीरो है। अगर मान लिया इससे पहले, ठीक है, इससे पहले अगर पॉजिटिव है और इसके बाद में नेगेटिव है, ठीक है, तो at x is equal to a क्या आएगा, पॉजिटिव का मतलब क्या है कि मतलब इसको, ये तो एफ डैश की बात करें, पॉजिटिव का मतलब क्या है कि पहले ग्राफ ऊपर जा रहा होगा फिर नीचे आ रहा होगा, तो एफ का ग्राफ कुछ ऐसे बनना होगा, ये ठीक है फर्स्ट केस में। तो फिर क्या आएगा, at x is equal to a क्या आएगा, लोकल Maxima, ठीक है। अगर एफ डैश ए जीरो है तो ए के इधर उधर एफ डैश का जो साइन है वो क्या क्या हो सकता है, या तो पॉजिटिव नेगेटिव हो जाए या नेगेटिव पॉजिटिव हो जाए, ये ठीक है, या फिर पॉजिटिव पॉजिटिव हो जाए या फिर ठीक है नेगेटिव नेगेटिव हो जाए। ये चार पॉसिबिलिटीज़ हैं। तो अगर पॉजिटिव नेगेटिव होगा तो पहले इंक्रीज करेगा फिर डिक्रीज करेगा, तो तो अपना Maxima बन गया। अगर नेगेटिव पॉजिटिव तो पहले डिक्रीज करेगा एफ का ग्राफ, फिर इंक्रीज करेगा, तो इस वाले केस में लोकल Minima आ गया, ठीक है। अब थर्ड केस की बात करते हैं, पहले भी इंक्रीज कर रहा है और फिर उसके बाद में भी इंक्रीज करना चाहिए, तो ऐसे आएगा। तो this implies neither maxima nor minima, ठीक है। फोर्थ केस में क्या हुआ कि अगर पहले भी माइनस है और उसके बाद में भी माइनस है तो पहले भी डिक्रीज करेगा, उस जगह पे स्लोप जीरो हुआ फिर डिक्रीज करेगा, तो ऐसे शेप बनेगा। इसमें भी क्या होगा, नाइदर Maxima, ये ठीक है, नॉर Minima, ये होगा। ठीक है। तो I hope this is okay with you. एक आध क्वेश्चन करके देख सकते हैं। क्वेश्चन, फाइंड लोकल Maxima, ये ठीक है, local Minima for first part y is equal to L N x upon x, मान लीजिए। तो आंसर डिफ्रेंशिएट करो, एल एन एक्स का derivative one by x into x minus L N x into one whole divided by x square, तो ये कितना हो गया one minus L N x, ये ठीक है, is equal to x square. ये मतलब एफ डैश आ गया, तो वाई डैश या फिर एफ डैश जीरो कहाँ पे होगा, जब one minus L N x zero हो जाए। उसका मतलब क्या है कि जब एक्स का वैल्यू ई आ जाए, ये ठीक है। तो अब हमें एक पॉइंट तो पता लग गया कि ई पे स्लोप जीरो है या एफ डैश जीरो है, बट अगर जीरो है तो ये तो अभी कुछ भी हो सकता है, Maxima ही हो सकता है, Minima भी हो सकता है, और ऐसा भी हो सकता है कि ना Maxima हो ना Minima हो। तो फिर क्या करें, फिर हमने इसका साइन देखा कि साइन ऑफ एफ डैश, ठीक है, ई पे जीरो तो आ गया, अगर मैंने ई रखा तो एल एन ई का वैल्यू, ये जो एल एन ई का वैल्यू वन हो गया, तो वन माइनस वन क्या हो गया, जीरो, ठीक है। अगर मैंने ई से थोड़ा छोटा वैल्यू रखा तो लॉग एक्स तो इंक्रीजिंग फंक्शन होता है, उसमें अगर एक्स बढ़ाओगे तो वैल्यू बढ़ेगा, एक्स घटाओगे तो वैल्यू घटेगा। तो अगर मैंने इसमें, इसमें ई से थोड़ा छोटा वैल्यू रखा तो इसका वैल्यू भी वन से छोटा हो जाएगा, तो वन से छोटा हो जाएगा तो ये पूरा क्या हो जाएगा, पॉजिटिव, तो इससे पहले पॉजिटिव आएगा। ई से बड़ा वैल्यू रखा तो इसका वैल्यू वन से बड़ा हो जाएगा, वन से बड़ा हो गया तो ये नेगेटिव हो गया, पूरा नेगेटिव हो गया तो ये नेगेटिव हो गया। तो साइन कैसे चेंज हो रहा है, पॉजिटिव से नेगेटिव, तो पॉजिटिव से नेगेटिव हो गया तो this implies x is equals to E is point of local Maxima, Maxima आएगा। पॉजिटिव से नेगेटिव का मतलब है कि जब एफ के ग्राफ की बात करेंगे तो पॉजिटिव का मतलब है ग्राफ ऊपर जाएगा फिर नीचे जाएगा, तो शेप कैसे बनेगा, ऐसे पहले ऊपर गया फिर नीचे गया, तो शेप कैसे बनेगा, Maxima का, इसलिए लोकल Maxima हो गया।
ठीक है, ये तो फ़र्स्ट पार्ट हो गया। और सीधे सीधे ऐसे भी याद रख सकते हो कि पॉजिटिव से नेगेटिव चेंज हो रहा है एफ़ डैश का साइन उस पॉइंट के अराउंड, तो Maxima, नेगेटिव से पॉजिटिव हो रहा है तो Minima. या तो ऐसे रट लिया या फिर एक बार आँख बंद करके सोच लिया कि अगर पहले पॉजिटिव होगा तो ग्राफ ऊपर जाएगा, फिर नेगेटिव होगा तो नीचे आएगा, तो ऊपर गया और नीचे आया तो शेप क्या बना, Maxima. ये ठीक है, ये तो फर्स्ट पार्ट हो गया। सेकंड पार्ट मान लिया Maxima Minima ही बताना है। F x is equal to से L N x minus x, ये हो गया मान लिया, या L N x minus two x ऐसे हो गया। फिर आंसर एफ डैश एक्स निकाला तो कितना हो जाएगा one by x minus two, तो this implies one minus two x upon x. ठीक है, अगर एल एन एक्स इन्वॉल्व है तो ऑफकोर्स इस फंक्शन का डोमेन क्या होगा, आर प्लस, तो जीरो के लेफ्ट की तो बात करेंगे ही नहीं। ठीक है, तो पहले तो हमने ये देखा कि एफ डैश जीरो कहाँ पे हुआ, तो ये जीरो कहाँ पे हो सकता है, न्यूमरेटर की वजह से जीरो हो सकता है, डिनोमिनेटर की वजह से तो जीरो हो ही नहीं सकता। तो जहाँ पे भी ये जीरो है उसका मतलब क्या है कि एक्स का वैल्यू कितना हो गया, हाफ। ठीक है, हाफ हो गया। अब कुछ बच्चों का ऐसे टेंडेंसी होता है कि वो ऐसे बोलेंगे कि चलो एफ डैश हाफ रखने पे तो जीरो हो गया, हाफ से बड़ा रखेंगे तो पॉजिटिव आएगा, हाफ से छोटा रखेंगे तो नेगेटिव आएगा। ऐसे थोड़ा ना होता है, वो तो डिपेंड करता है कि फंक्शन क्या लिखा हुआ है। इस वाले केस में क्या होगा कि जो एफ डैश एक्स लिखा हुआ है वो ऐसे लिखा है one minus two x upon x, तो न्यूमरेटर में से टू मैंने कॉमन ले लिया तो ऐसे लिखा हुआ है। ठीक है, अब इसमें क्या है कि अगर मैंने हाफ रखा तब तो जीरो हो गया, हाफ से थोड़ा छोटा रखा, छोटा रखने पे ये पॉजिटिव होगा, तो उसका मतलब क्या है इस बार जो साइन है वो हाफ से पहले पॉजिटिव आएगा, हाफ के बाद में नेगेटिव आएगा। इसमें मैंने अगर यहाँ पे एक्स का हाफ से थोड़ा बड़ा रखा तो ये नेगेटिव हो जाएगा, तो साइन पॉजिटिव से नेगेटिव चेंज हुआ, पॉजिटिव मतलब ग्राफ ऊपर गया, नेगेटिव मतलब नीचे आ गया, तो फिर क्या आ गया Maxima. तो this implies again x is equal to half is point of, ये ठीक है, लोकल Maxima. इस वाले केस में फिर Maxima आ गया। ठीक है, तो अब थर्ड पार्ट क्या हो गया, मान लिया f x is equal to x plus two cos x, मान लिया ये। ठीक है, फिर डिफ्रेंशिएट, अच्छा आगे ये लिमिट और कर दिया इन जीरो टू पाई, तो जीरो से पाई के बीच में बताना है, और जीरो और पाई दोनों पे ओपन है, तो जीरो और पाई पे भी चलो पाई पे क्लोज लगा देते हैं, ठीक है, तो और थोड़ा एनालिसिस हो जाएगा। जीरो पे ओपन है, पाई पे क्लोज है, इसमें बताना है, ठीक है। किया डिफ्रेंशिएट, एफ डैश एक्स कितना आएगा, one minus two sine x ऐसे आएगा, ठीक है। टू कॉमन ले लिया तो हाफ माइनस साइन एक्स। अब ये बताओ जीरो से पाई के बीच में साइन एक्स का वैल्यू हाफ कहाँ पे होगा? एफ डैश एक्स को अगर मैं जीरो करूँ तो उसका मतलब क्या है कि साइन एक्स का वैल्यू कितना आएगा, हाफ। तो जीरो से पाई के बीच में साइन एक्स का वैल्यू हाफ कहाँ पे होगा, दो जगह पे होगा, पाई बाई सिक्स पे and five pi by six पे, ये ठीक है। तो अब मेरे को ये देखना है कि एनालाइज करना कहाँ से कहाँ तक है, पाई से जीरो तक, ये ठीक है। जीरो पे तो ओपन है, पाई पे तो क्लोज्ड है। और हमारे पॉइंट्स कौन कौन से आ गए इसके बीच में, एक तो आ गया पाई बाई सिक्स और एक आ गया फाइव पाई बाई सिक्स, ठीक है। अब हमें देखना है कि इसका साइन कहाँ पे पॉजिटिव कहाँ पे नेगेटिव है। तो उसके लिए बेस्ट तरीका क्या है, उसके लिए मेरे को तो ये देखना पड़ेगा ना कि साइन एक्स हाफ से बड़ा है या हाफ से छोटा है, तभी मैं बता पाऊँगा कि ये पॉजिटिव है या नेगेटिव है, ये मतलब एफ डैश एक्स पॉजिटिव है या नेगेटिव है। तो अगर मैंने साइन का ग्राफ बनाया तो वो ऐसे बनेगा, ठीक है, जीरो और पाई के बीच में हाफ कहीं यहाँ पे लाइन आ गया, ठीक है, तो ये पाई बाई सिक्स हो गया, ये फाइव पाई बाई सिक्स हो गया। तो अब तुम्हें ये लॉजिक समझ में आना चाहिए कि पाई बाई सिक्स पे तो क्या हो रहा है, पाई बाई सिक्स के आसपास तो साइन इंक्रीजिंग है, मतलब अगर मैंने पाई बाई सिक्स से छोटा वैल्यू रखा तो साइन एक्स का वैल्यू हाफ से छोटा आएगा, ये ठीक है। इस पॉइंट पे तो क्या है कि वैल्यू हाफ आ गया, इससे थोड़ा पहले मैंने लिया, यहाँ पे वैल्यू लिया तो हाफ से छोटा आएगा, इसके बाद में हाफ से बड़ा आएगा। फाइव पाई बाई सिक्स पे उल्टा है, अगर फाइव पाई बाई सिक्स से थोड़ा छोटा लिया तो वैल्यू हाफ से बड़ा आएगा, ठीक है। तो ये क्लियर होना चाहिए अब हमें। अब हमने क्या देखा कि पाई बाई सिक्स से पहले क्या होगा, तो पाई बाई सिक्स से पहले तो ये हाफ से छोटा है, ठीक है। इस पॉइंट से पहले तो ये वाला जो वैल्यू वो हाफ से कम आ रहा है, हाफ से कम आ रहा है तो ये पॉजिटिव है, तो यहाँ पॉजिटिव है, पाई बाई सिक्स के बाद नेगेटिव हो जाएगा, और फाइव पाई बाई सिक्स के बाद ये फिर पॉजिटिव हो जाएगा वापस, क्योंकि पाई बाई सिक्स से फाइव पाई बाई सिक्स के बीच में साइन एक्स ग्राफ तो हमेशा इस लाइन से ऊपर ही रहेगा, तो मतलब ये हमेशा पॉजिटिव ही रहेगा, तो ये साइन आ गया, ठीक है। तो जो पाई बाई सिक्स पे है उस पर साइन कैसे चेंज हो रहा है, पॉजिटिव से नेगेटिव, मतलब ग्राफ पहले ऊपर गया फिर ग्राफ नीचे आया, तो इस वाले पॉइंट पे तो क्या आ गया, लोकल Maxima, ठीक है। फाइव पाई बाई सिक्स पे साइन कैसे चेंज हो रहा है, नेगेटिव से पॉजिटिव, तो मतलब इस पे ग्राफ पहले नीचे होगा फिर ऊपर होगा, तो इस पे क्या आ गया, लोकल Minima, ठीक है।
अच्छा इसके बाद ये हमेशा पॉजिटिव है तो ग्राफ ऐसे ऊपर चलता चल जाएगा और पाई तक पूछा पहुँचा है तो पाई पे जाके ग्राफ रुक गया। ठीक है, अब पाई और ज़ीरो में क्या अंतर है? पाई पे तो इंक्लूडेड है, ज़ीरो पे इंक्लूडेड नहीं है। ये ठीक है तो ज़ीरो पे तो हम लोकल Maxima लोकल Minima की बात करेंगे ही नहीं। ठीक है, पाई बाई सिक्स पे लोकल Maxima आ गया, हमें दिख रहा है। अच्छा ये एफ़ एक्स का ग्राफ है और ये जो साइन है वो एफ़ डैश एक्स का साइन है। ठीक है, एफ़ डैश एक्स के साइन से ही हम देखते हैं कि एफ़ कहाँ पे इंक्रीज या डिक्रीज कर रहा है। ठीक है, वापस पाई बाई सिक्स पे लोकल Maxima आ गया, फाइव पाई बाई सिक्स पे लोकल Minima आ गया। ज़ीरो और पाई में ज़ीरो पे तो बात ही नहीं करेंगे क्योंकि वो डोमेन में नहीं है। और पाई पे हमें दिख रहा है कि जिस तरह का, ये तो बहुत हमने अप्रोक्सीमेट ग्राफ बनाया है, लगभग ऐसे बनेगा, हमने ऐसे बोला। तो पाई पे ग्रेटेस्ट वैल्यू आ रहा है अपने नेबरहुड में, क्योंकि जो उसने हमें क्वेश्चन एनालाइज करने के लिए दिया है वो केवल इस इंटरवल में दिया है, तो हमारे लिए तो यही डोमेन हो गया। तो पाई के आगे तो डोमेन ही नहीं है। ठीक है, डोमेन नहीं मतलब रेस्ट्रिक्ट कर दिया उसने क्वेश्चन में। तो पाई के आसपास ये ग्राफ अगर ऊपर जा रहा है तो बढ़ बढ़ के पाई तक Maxima आ जाएगा। तो अब हम इसमें क्या बोलेंगे, लोकल Maxima एग्जिस्ट, ये ठीक है, एट दो जगह पे, x is equals to pi by six and x is equals to pi, and similarly local minima exists at x is equals to जो पॉइंट बच गया फाइव पाई बाई सिक्स, इस पॉइंट पे, इस पॉइंट पे लोकल Minima आ रहा है और कहीं नहीं आ रहा है। ज़ीरो पे कुछ भी नहीं है, ज़ीरो पे तो डोमेन भी नहीं है, तो मैक्सिमम Minima की बात ही नहीं होती। ठीक है, तो यही हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर हो गया। तो लोकल Maxima लोकल Minima निकालने का एक प्राइमरी फील आ गया होगा। ठीक है।